Welcome back my family. आप लोग कैसे हो? आप लोग को मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है मेरे Countdown Vibes में। तो फ्रेंड्स, आज हम रिएक्शन वीडियो बनाने वाले हैं। सबसे पहले हज किसने किया उसके ऊपर रिएक्शन वीडियो बनाएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा, सब्सक्राइब भी करते जाइएगा। आप लोग जितने न्यू जुट रहे हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, अगर आपसे किसी ने पूछ लिया कि इस दुनिया में सबसे पहले हज किसने किया तो शायद आप ना बता पाए, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद यकीनन आप जान जाएंगे कि इस दुनिया में सबसे पहले हज किसने किया।
हाँ।
दोस्तों, अगर आप इस बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, सऊदी अरब के मक्का शहर में काबा शरीफ की तामीर तो आदम अलैहिस्सलाम के दौर में ही हो चुकी है। रिवायतों में आता है कि जब अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकालकर इस जमीन में भेजा तो आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से पहाड़ों से पत्थर लाकर काबा की तामीर की।
हाँ। आदम
लेकिन उसके हजारों साल बाद जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम के जमाने में जो भयंकर तूफान आया था तो उस तूफान में काबा शरीफ का ढांचा भी ढह गया था, मगर उस तूफान में भी काबा की बुनियाद बाकी रही। उसके बाद यानी कि आज से तकरीबन चार हजार साल पहले मक्का शरीफ में कोई भी नहीं रहता था।
हाँ।
फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म से अपनी बीवी हजरत हाजरा और बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को लेकर रवाना हो गए और इस मकाम पर पहुंचे जहां अब मक्का वाक़ई है। यहां न कोई इमारत थी और न पानी था और न यहां कोई रहता था। दरख्तों के नाम पर सिर्फ बबूल वगैरह की झाड़ियां थीं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बीवी और बच्चे दोनों को यहां बिठा दिया, एक मशकीज पानी का और खजूरें पास रख दी और फिर आप अलैहिस्सलाम शाम की तरफ चले गए। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दूसरी बार मक्का आए तो कयाम नहीं किया, लेकिन जब तीसरी बार तशरीफ लाए तो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम से फरमाया कि बेटा, अल्लाह ताला ने मुझे एक हुक्म दिया है।
हाँ।
तो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने कहा, तो अतात कीजिए। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह ताला ने मुझे हुक्म दिया है कि यहां एक घर बनाओ। घर की तामीर शुरू हुई। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम पत्थर लाते जाते और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बनाते जाते थे। जब तामीर जरा बुलंद हो गई तो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम एक पत्थर उठाकर लाए ताकि हजरत इब्राहिम इस पर खड़े होकर तामीर करें। यही मकाम इब्राहिम है।
हाँ।
दोनों बाप बेटे दीवार उठाते जाते थे और दुआ करते जाते थे, अय परवरदिगार, हमसे कबूल फरमा, तू सुनने और जानने वाला है।
वाह।
उन्होंने उस घर की तामीर न मिट्टी से की और न छूने से, बस पत्थर पर पत्थर रखते चले गए, न उसकी छत बनाई न दरवाजा। बाद में अलग अलग जमानों में फिर बैतुल्लाह की तामीर हुई। कुरैश ने भी तामीर की और उनके बाद भी हुई। कहते हैं उस वक्त हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की उम्र 20 साल थी। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बैतुल्लाह के पहलू में हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की बकरियों का बाड़ा बना दिया था और इस पर पहलू की छत डाल दी थी। पहले बैतुल्लाह की जगह एक सुर्ख टीला था। अक्सर सैलाब इधर उधर से इसे काटता रहता था। जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम तामीर काबा से फारिग हुए तो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम से एक ऐसा पत्थर लाने को कहा जो तवाफ की शुरुआत के लिए निशानी के तौर पर इस्तेमाल हो सके। यह पत्थर हजरत जिब्रील अबू कुबैस की पहाड़ी से लाए। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इसे इस मकाम पर रख दिया जहां वह अब कायम है। रिवायत है कि यह बहुत रोशन था। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने उन्हें तमाम मकामात दिखाए। और दोस्तों, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह की तरफ से लोगों को हज करने की दावत देने का हुक्म मिला तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से यह सवाल किया कि ए मेरे खुदा, यहां पर कौन लोग हैं जो मेरी आवाज को सुनेंगे? अल्लाह ताला ने फरमाया कि अये इब्राहिम, आवाज देना तुम्हारा काम है और लोगों तक उस आवाज को पहुंचाना मेरा काम है। दोस्तों, उसके बाद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अबू कुबैस पहाड़ी पर चढ़कर एक बड़े से पत्थर पर खड़े हुए और लोगों में हज करने का ऐलान किया। अये लोगों, अल्लाह ताला ने एक घर बनाया है और तुम पर हज फर्ज किया है, लिहाजा तुम अपने परवरदिगार की आवाज पर लब्बैक कहो। तो अल्लाह ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की उस आवाज को इतना बुलंद कर दिया कि उस आवाज को दुनिया के हर इंसान ने सुना। यहां तक कि पेड़ पौधों को भी वह आवाज सुनाई दी, जिसकी वजह से पहाड़ और पेड़ पौधों में भी यह ख्वाहिश हो गई कि वे भी अल्लाह के इस पाक घर की जियारत करें। अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को यह हुक्म दिया कि वो इस घर को रुकू और सजदा करने वालों के लिए पाक साफ रखें। उलमाए इकराम के मुताबिक हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के इस ऐलान के बाद से ही हज की शुरुआत हुई और सबसे पहला हज भी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ही किया। ताहिरुल करवी, जिनकी इस किताब को अब्दुस समद सारण ने उर्दू में मुंतकिल किया है, लिखते हैं कि हजरत अब्बास की रिवायत के मुताबिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के इस घर पर हर दिन रात में अल्लाह की 120 रहमतें नाजिल होती हैं, 60 तवाफ करने वालों के लिए, 40 नमाजियों के लिए और 20 अल्लाह के घर को देखने वालों के लिए। हजरत हस्सान बिन अतिया फरमाते हैं कि हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम की इस कौल पर गौर किया। मालूम हुआ कि यह सब रहमतें दर हकीकत तवाफ करने वाले के लिए हैं कि वह तवाफ करता है, नमाज भी पढ़ता है और काबा की तरफ देखता भी है।
किसी ने क्या ही अच्छा कहा है। खाना काबा में तरह तरह की फजीलतें हैं, घर वाला ही उन्हें जानता है। जो कोई यहाँ अपनी खताओं से डर कर आया, अल्लाह उसकी हिफाजत करता है। ताहिरुल करवी लिखते हैं कि खाना काबा ग्यारह बार तामीर हुआ है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने बनाया, हजरत शीश अलैहिस्सलाम ने तामीर किया, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने तामीर किया, अमालका ने बनाया, जुरहुम ने तामीर किया, कसी ने तामीर किया, कुरैश ने बनाया, अब्दुल्लाह बिन जुबैर रदियल्लाहु ताला अन्हो ने तामीर किया, हज्जाज बिन यूसुफ ने बनाया, फिर सुल्तान मुराद ने बनाया, जो आले उस्मान में से था। कुरैश की जानिब से तामीर नौ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम के ज़माना में हुई थी। कुरैश ने तामीर के लिए जो हलाल माल जमा किया था वह काफी नहीं था, इसलिए हजूर की तरफ छह हाथ एक बालिस्त जगह कम कर दी गई थी। हजूर के पीछे एक छोटी सी गोल दीवार बना दी थी ताकि लोग इसके बाहर तवाफ करें। काबा के अंदर उन्होंने दो सफों में छह सुतून रखे थे जिस पर छत थी। इससे पहले काबा पर छत नहीं थी, दरवाजा एक रखा था। छत की बुलंदी अट्ठारह हाथ थी। हजरत अब्दुल्लाह बिन जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हु की तामीर बैतुल्लाह के बारे में ताहिरुल करवी बताते हैं। उन्होंने तीन दिन तक इस्तखरह करने के बाद काबा को बिल्कुल जमीन के बराबर कर दिया और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बुनियाद को भी खुदवाया तो देखा कि वह छह हाथ और एक बालिश्त हजरत इस्माइल में दाखिल हैं, लिहाजा आपने उन्हीं बुनियादों पर तामीर की। ऐसा उन्होंने हजरत आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा की एक हदीस की बिना पर किया। हजरत जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हो ने काबा की बुलंदी सताइस हाथ रखी ताकि अर्श के मुनासिब हो जाए। एक दरवाजा दाखिले के लिए और एक बाहर जाने के लिए बनाया। दोनों दरवाजे सतह जमीन के बराबर थे। हर दरवाजे की लंबाई ग्यारह थी और दो पट थे। आपने काबा के चार सुतून बनाए। आपके जमाने में ये चारों सुतून चूमे जाते थे। आपने रुकने शामी की जानिब एक जीना ऊपर जाने के लिए बनाया था और उसे सोने से मुज़य्यन किया था। छत पर परनाला रखा था जो हजर में गिरता था। जिस दिन काबा शरीफ की तामीर मुकम्मल हुई वो दिन अजीब था। उस दिन बहुत से गुलाम आजाद किए गए और बहुत सी बकरियां ज़िबह की गईं। हजरत जुबैर नंगे पांव निकले। आपके साथ बहुत से कुरैश भी बरहना पांव थे। हत्ता के कनम के मकान पर मस्जिद आयशा पहुंचे और उमरा का एहराम बांधा कि अल्लाह ने उन्हें इब्राहिमी तामीर पर तामीर काबा की तौफीक अता की। इब्ने जुबैर की तामीर की वजह यह थी कि एक शख्स ने मुहासरे के जमाने में मस्जिद हराम के किसी खेमे में आग जलाई। खेमे में आग लग गई जो बढ़ते बढ़ते काबा तक पहुंच गई और उसने गिलाफे काबा रुकने यमानी जला डाला। यह वाकया चौसठ हिजरी का है। दस साल बाद चौहत्तर हिजरी में हज्जाज बिन यूसुफ ने इस बिना पर कि इब्ने जुबैर ने काबा में इजाफा किया था और एक दरवाजा मजीद बना दिया था, उसे गिराकर कुरैश की तामीर के मुताबिक कर दिया। ताहिरुल करवी लिखते हैं कि खानाए काबा की हर एक चीज अब्दुल्लाह बिन जुबैर की बनाई हुई है, सिवाय उस दीवार के जो हुजर में है, वह हज्जाज बिन यूसुफ की बनाई हुई है। इसी तरह मशरिक के दरवाजे की चौखट और वह अंदरूनी सीढ़ी जो काबा की छत तक जाती है। उस्मान सुल्तान मुराद राबे के जमाने में उन्नीस शाबान एक हजार हिजरी को सुबह आठ बजे मक्का और इसके अतराफ में शदीद बारिश हुई। बारिश से सैलाब हरम शरीफ में दाखिल हो गया और काबा शरीफ के दरवाजे की चौखट से भी बुलंद हो गया। दूसरे दिन जुमेरात को असर के वक्त काबा की शामी दीवार दोनों तरफ से गिर गई और उसके साथ मशरिक की दीवार का कुछ हिस्सा भी, मगरबी दीवार भी दोनों तरफ से छठे हिस्से के बकदर गिर गई। छत का कुछ हिस्सा भी गिर गया। चुनांचे सुल्तान मुराद ने दोबारा काबा की तामीर का हुक्म दिया। एक साल में यह तामीर मुकम्मल हुई। इस तरह जिस तरह हज्जाज बिन यूसुफ ने बनवाई थी, सुल्तान मुराद की तामीर हमारे इस दौर तक बाकी है। दुआ है ऐ रब्बे करीम मौला, तमाम उम्मत मुस्लिमा को हज जैसा अजीम फरीजा अदा करने की तौफीक अता फरमा। आमीन या रब्बुल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व।
फ्रेंड्स, आप लोग भी वीडियो देखेंगे तो आप लोग के भी समझ में आएगा। प्लीज़ पूरे वीडियो देखिएगा जब आप लोग को समझ में आएगा। तो फ्रेंड्स सब्सक्राइब लाइक शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोग की मिलती रहेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye friends.